चार सेंटेंसे हैं, in the still of a night, a thief entered my room, दूसरा सेंटेंस है, a mother stilled her child by giving it milk, और तीसरा है, some people still don't know the name of M.K. गांधी, और चौथा है, they watched the still water in Naini Tal. अगर मैं ये कहूँ कि still noun भी है, still verb भी है, still adverb भी है, और still adjective भी है, तो आप अच्छी तरह से समझपाओगे कि क्यूं है और कैसे है, दरसल एक ही word, noun भी हो सकता है, verb भी हो सकता है, adverb भी हो सकता है, adjective भी हो सकता है, और preposition भी हो सकता है, अब इस तरह के questions TGT में, पूछा गया था round, round एक word लिया गया था, और उसको तीन sentence में तीन question बना करके पूछा गया था, और ये पूछा गया था कि यहाँ पर round adjective है, यहाँ पर round noun है, मतलब इस तरह से पूछा गया था, और मतलब बता रहे हैं कभी कभी आयोगा यह कही word को कही तरह से पूछ सकता है, तो इस चीज को आपको जानना जरूरी होगा, कि यह कही word अगर अलग-अलग function में काम कर रहा है, अलग-अलग position पर काम कर रहा है, तो अलग-अलग parts of speech के carding हो सकता है, जैसे इस sentence में देखो, जो पहला sentence है, in the still of night, still मने होता है, sunnata, है न, sunnata क्या है, नाउन है, आप कहोगे कैसे नाउन, तो नाउन क्या होता है, नाउन is the name of person, place, thing, quality, condition, and action, बट ये सही नहीं लगता है, नाउन को आप ऐसे define करो, कि जिस चीज को हम देख सकते हैं, छूच सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, उसे हम नाउन कहते हैं, हाना, तो नाउन ये जो बोर्ड है, ये नाउन है, मारकर है, नाउन है, मैं जो मैं दिख रहा हूँ, मैं अगर बोलूँगा, आई तो तो प्रोनाउन हो जाएगा, बट अगर एक person है, कोई तो नाउन है, जिसे आप छूँ सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसे नाउन होते हैं, जिनको आ सकते, तो जो अनाटा है, पर यह सून सान होना से बना हुगा है, जो वर्व से बनता है, खास करके एक situation होता है, उसको हम बलitt स्व थीel langsam करते हैं, तो जो इस तील है सनाटा, मतलब एक ऐसा position है, एक ऐसा situation है एक ऐसा condition है जो सन्नाटा है तो रात के सन्नाटे में अब ये कैसे पता चल सकता है कि नाउन है अगर आपको ऐसे नहीं किलियर है अगर किसी sentence में लिखा गया है और उसके पहले ए एन दो का प्रियोग किया गया है तो समझ लेना वो नाउन है क्योंकि नाउन के पहले ही एन दो का प्रियोग किया जता है और किसी भी वर्ड के पहले एन दो का प्रियोग नहीं किया जता है तो ऐसे भी पता चल जाता है कि दो लगा हुआ इसलिए ये नाउन है और वैसे भ रात के अंधेरे में एथिप इंटर माई रूम 15 seniors में घुस गया इंटर के बाद 350 नहीं लगता है श्राजिशन नहीं लगा गया फिर भी में इसका हम प्रॉनौंसियशण करेंगे यानि कि रात के सन्नाटा क्या हो गया इस्तील में सन्नाटा होता है यह noun है यह mother एक माने stealed सांत कराया हर चाइल्ड अपने बच्चे को by giving it milk इसे दूध दे कर देखो it का जो प्रयोग किया गया है वो child के लिए किया गया है और जो child होता है यह neuter gender होता है common gender भी नहीं होता neuter gender होता है ऐसा इसको माना जाता है फिलाल child neuter common gender भी होता है लेकिसे इसके साथ he see का प्रयोग नहीं वलकि eat का प्रयोग किया जाता है यह समझो तो a mother stilled एक माने सांत कराया सांत कराया सांत करना सांत कराना यह verb है अब कैसे वर्ब पता चलता है कोई ऐसा वर्ड लो आप जब बोलोगे हिंदी में बोलोगे तो वो ना आएगा last में और action पता चलेगा जैसे बोल ना बोलना यह वर्ब है क्योंकि ना आ रहा है और बोल रहे हो तो देखो मुँ हिल रहा है नाचना ना कहोगे last म में ना रहा है और नाचोगे तो action होगा ऐसे इसका मतलब यह action वर्ड है नाचना और यह वर्ब है उसी तरह से still Sant कराना ना रहा है इस लिग वर्ब है अगर आप ऐसे नहीं मानते हो तो ऐसे मानों कि कोई वर्ड ऐसा हो जो अपने फार्म में हो है ना जिसको हम कहते हैं finite verb ये फार्म में है देखो ed लगा हो गया है इसका मतलब इस सेकेंड फार्म में होता है first farm second farm third farm ing farm या fourth farm में होता है उसको हम verb बोलते हैं और verb के position पर भी है यानि कि यहां verb लगना चाहिए subject है यह वर्ब है यहां पर वर्ब होना चाहिए और वर्ब की जगह पर है तो वर्ब है अपने second farm में है इसलिए वर्ब है सांत कराना नारा इसलिए वर्ब है तो यहां पर इस्तील वर्ब का काम कर रहा है क्यों क्योंकि वर्ब के पोजीसर पर है वर्ब के अस्थान पर है ठीक है तो यह नाउन है और यहां इस्तील वर्ब है और यहां पर देखो सम पिपूल इस्तील कुछ लोग अब आप कहोगे व helping verb है, so helping verb के बाद word आता है, तो verb जहार no, no मने जानना, तो यहाँ steel verb नहीं है, तो फिल, verb से पहले क्या आ सकता है, तो verb से पहले subject आता है, लेकिन subject के बाद और और verb के बीच में, अगर कोई आ सकता तो होता एड़वर्भ फिलहाल इस टील माने होता है अभी भी अभी भी तो कुछ लोग अभी भी नहीं जानते हैं दर ने माफियम के गांधी महात्मा गांधी का नाम कुछ लोग महात्मा गांधी का नाम नहीं जानते हैं नहीं जानते हैं तो नहीं एड़ क्या है? आप भी नहीं की विश्यस्ता बता रहा है इसका मतलब इसकी लिगि क्या है? पोजीशन से भी आप पता कर सकते हो कैसे क्योंकि वर्ब के पहले लगा है तो फिर इसके पहले लगा है यानि कि इस एडवर्ब की भी सेस्ता बता रहा तो जो एडवर्ब की भी सेस्ता बताता है यानि कि जो एडवर्ब होता है वर्ब की भी सेस्ता बताता है एडवर्ब की भी सेस्ता बताता है एडजेक्टिव की भी सेस्ता बताता है यहां तक ही नाउन प्रोनाउन प्रिपोज आट मरिजिशन के विस्विस्यास्ता बताता दर उक्सर हम लोग यह जानते हैं कि जो होता है वर्ब की विस्सता और जयंक्तिव की विस्था बताता है तो यहाँएटिवर्ब आछिए आड़े वांस्ट उन लोगों ने देखा देश्टील वाटर यहांतề नावन के पहले लगा हुआ है और Noun को क्वालिफाई कर रहा है इसका मतलब कि यह एड्जिक्टिव है। कैसे पहचानते हैं। दरसल किसी भी एड्जिक्टिव को नाउन से पहले लगा करके हम देखते हैं कि उसको ऑड्जेस्ट कर रहा है की नहीं उसको modify कर रहा है की नहीं जैसे हमने कहा काला और काला की बाद मैंने बोल दिया बैल तो काला बैल पीला सेर लाल कपड़ा यानि की लाल कपड़ा पीला सेर और सफेद घोड़ा यानि की सफेद पीला लाल ये किसी न किसी नाउन के पहले लग रहे हैं जैसे सफेद घोड़ा घोड़ा नाउन है उसके पहले सफेद लगा है और ये सफेद बता रहा कि घोड़ा कैसा है सफेद है यानि कि उस घोड़े की विशेष्था बता रहा है तो यहां जो वाटर है वाटर की विशेष्था बत बता रहा है सांत वाटर उथला वाटर नीला वाटर है ना यह बता रहा है वाटर की विसेश्था तो जो नाउन की विसेश्था वाटर नाउन है मैटेरियल नाउन है इस नाउन की विसेश्था जो बताता है उसे हम एड्जेक्टिव करते हैं यानि कि उन लोगों ने नैनी सांत पानी को देखा तो यह पता चल रहा है कि स्टील नाउन भी है स्टील वर्ब भी है एडवर्ब भी है और इस्टील एडजेक्टि भी है इसको थोड़ा सवाम डीटेल में देखते हैं इस्तील मिन्स होता है सन्नाटा इस्तील मिन्स होता है दिलासा देना सांत करना बुझाना इस्तील मिन्स होता है अब तक इस्तील मिन्स होता है इस्तिर सांत चुप अगर हम देखें तो इस्तील नाउन की रूप में जो होता है वो होता है सन्नाटा इस्तील नाउन की रूप मे दिलासा देना सांत करना बुझाना होता है जिसका सिनोनिम कांसोल सूध क्वेंच बोल सकते हैं और स्टील एडवर्ब के रूप में होता है अब तक जिसका सिनोनिम हिदर्टू या एट होता है और स्टील मिन्स होता है स्टील जो है अडजक्टिव के रूप में होता है जिसक इसका मतलब कि तरह काम करता है इसका मतलब सन्नाटा होता है इसके पहले sentences हम लोगों पढ़ा है उसको समझा है और sentences है इसको हम लोग समझेंगे कि कहा कहाँ इस्टील के रूप में काम काम कर रहा है कहा गया कहा पहला संटेंस है स्टील काम कायट है एक सान्ट बिल्ली एक चुपॉ गिल्ली एक इस्थि बिल्ली बिल्ली की बिसेशता बता रहा है तो यह adjective हुआ तो यहां पर जो systil है, वो adjective है तो सांत बिल्ली स्थिर बिल्ली जमपड़ अपान दा टेबल टेबल पर कूद गई और सारी आःस्टेशनरी को गिरा दी फिल मतलब होता है देखो, यहां एक word है fail फाल मने होता है गिरना, तो फाल का जो फार्म चलता है, फाल, फेल, फालन चलता है, लेकिन एक फेल वर्ब होता है, फेल, ये वर्ब होता है, फेल मींस होता है गिराना, गिरना नहीं, गिराना, तो इसका जो फार्म चलता है, फेल, फेल्ड, फेल्ड चलता है, तो ये गिरान मेरा मित्र रहता है देलही में और लिव जो वर्व है वर्व के पहले लगा हुगा है तो वर्ब के पहले लगे और subject के बाद लगे यानि कि वर्ब और subject के बीच में लगता है तो या तो helping वर्ब हो सकता है या तो adverb हो सकता है ये present indefinite है present indefinite में helping वर्ब की जरूरत होती नहीं है तो इसका मतलब steel जो है adverb के रूप में काम कर रहा है अब ये करा है कि मेरा मित्र जो है इस्टील अभी भी लिप्स रहता है कहां रहता है देलही में रहता है तो रहने की विशेस्ता बता रहा है अभी भी यानि कि रहने की विशेस्ता बता रहा है तो जो रहने की विशेस्ता बताता है यानि कि जो वर्ब की विशेस्ता बताता ह उसे हम law करते हैं तो यहां रहने की बिश्यस्ता बता रहा है कि अभी भी रहता है अभी भी रहता है तो यह एड़ वर्भ हो गया इट वाज iṭaṃ इस्टीग एंड रेनिंग है विले इट वाज इस्टीग यानि की ुब ठीज जुप था नहीं सनाटा था इश्टील वाणि सनाटा अब देखो यह सबजेक्ट है यह वर्ब है और उसके बाद जो आबजेक्ट लगता है तो आबजेक्ट नाउन या प्रोनाउन ही होता है तो इसका मतलब यह नाउन होगा या प्रोनाउन होगा तो प्रोनाउन तो है नहीं नाउन है यानि कि इत वाजी स्टील सनाटा था एंड रेनिंग हैविली और तेज वर्षा हो रही थी तो यहां पर जो इस्टील है यह क्या है नाउन है क्यो की आपजेक्ट के पोजीशन पर लगा गया है तो जो सब्जेक्ट और आपजेक्ट के पोजीशन पर लगा जाता है सब्जेक्ट और आपजेक्ट के अस्थान पर लगा जाता है वो नावनिया प्रोनावन ही होता है ट्रिकी किसी का नाम है कुत्ते का नाम है तो ट्रिकी के प पूरी तरह से बेकार तरह से फूले हुए हैं यानि कि जो बैडली है ना इसकी विस्यस्था बता रहा है एस इसका मतलब क्या है विस्यस्था बताएगा वह सबस्याभर्भ हो और इस त में कर सकते हैं और पूछा गया है तो उसे हम आसानी से पहचान सकते हैं तो मुझे लगता है कि इस टील को आपने अच्छी तरह से समझा कि कैसे इस टील नाउन के रूप में काम करता है और अगर अगर अग्रेजी पढ़ने वाले हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को मित्रों म शेयर कीजिए और लाइक कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में प्रडाम